सब्सक्राइब किजिए मेरे यूटूब चैनल को और तबाइए इस बेल आइकन को नमस्कार दोस्तों स्वागा था आप लोगा मेरे यूटूब चैनल ले टूचर नलेज में और मैं हूँ आईसकुमार और आज मैं आप लोगों बताना आ ला हूँ कि आप फर्स्ट एन और नमर और फर्स्ट एन इवहन नमर का सम कैसे निकाल सकते हैं सबसे पहले मैं आप लोगों को फर्स्ट एन और नमर बताऊंगा और उसके आफिर फर्स्ट एन इवहन नमर तो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दू जो बोनो समय का question था कि कौन सा इसा जानवार जो तीन साल तक सोच सकता है उसका answer है snail और जो उन लोगों ने सही answer देया उन लोगों का नाम ही यह चलिए अब शुरू करते हैं सबसे पहले first and odd number पे चले आते हैं इसका एक formula होता है formula क्या होता है n square n का यानि कि यहां मतलब है कि जैसे कि मैं आपको बोलूँगा first five odd number का sum निकालने के लिए यहां पे यह five है इसका मतलब होता है n तो हम लोग को simply क्या करना है first five odd number यानि की one three five seven nine यह हो गया first five odd number इसका sum हम लोग को 1500 यह हो जाता first 50 odd number का sum आप लोग दोस्तों चेक भी कर सकते हैं जैसे कि यहां पर five odd नमर था इसका हम लोग five square निकालते है या कि 25 और अगर हम लोग square भी करेंगी one plus three plus five plus seven plus nine तो यह भी टोस्तों 25 है चलिए अब first and even number की तरफ बढ़ते हैं तो first and even number यानि कि क्या हो गया जैसे कि हम लोग first five even number का सम निकालेंगे तो first five even number यानि की two four six eight ten इसका हम लोग सम निकालेंगे यह तो छोटा digit है इसको हम लोग जोर के निकालते हैं लेकिन अगर यहां पर बड़ा digit रहता जैसे 50 फर्स्ट फिफ्टी वह निमर्ट कैसे निकालेंगे इसका भी एक फर्मूला है इसका फर्मूला होता है एंटू एंटू अन प्लस वारी यहां पर एंग कितना है 50 तो 50 इंटू 50 प्लस वन यानि की 50 इंटू 51 इसको ब्रेकेट में कर जते हैं इसको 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 सॉल्व कर लेगा तो इसको सॉल्व कर देंबाएगा तो हम लोगका आगया फस्ट क्रिफ्टी है नमर का सम यह हैं और फिर्स्ट फाइब का सम यह है एक यह से अगर किसी का भी सम निकाल सक्थाइब सकते हैं जैसे कि first 25 वर्ट नम्मर फर्स 25 विवयन नम्मर इतना कभी आप निकाल सकते हैं तो चलिए आप बोनस अलज के तरफ भड़ते हैं तो आज का जो पूरा समय को कोस्चन है वह मैथ का होगा क्योंकि आज का टॉपिक भी मैथ से रिलेटेड था तो कोस्चन है अगर आपको पता है तो कमेंट कीजिए और अगर नहीं पता तो मेरे अगले वीडियो के जार किजिए थैंकी दोस्तों अगर इस वीडियो आपको पसंद आ हो तो लाइक कीजिए इस वीडियो को शेयर कीजिए और अगर आपको मेरे वीडियो देखना पसंद है मैंनलो सब्स